नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? मैं आपका अपना श्रवण CLC Sikar से। आप दोस्तों इस समय जिला स्तरीय प्रतिभा खोज प्रतियोगिता एग्जाम जो 27 फरवरी को आज आपने 12 से 2 के बीच राजस्थान के 270, 270 परीक्षा केंद्रों पे दी है, 5वीं, छठी, 7वीं, 8वीं, 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं। और आप अब उस पेपर का देख रहे हैं वीडियो सॉल्यूशन CLC Sikar के यूट्यूब चैनल प्लेटफॉर्म पे। क्यों सही कह रहा हूं? बोलो, पेपर कैसा रहा? मजा आया? देखो ओएमआर सीट मिली है ना, एक इतना सुंदर सा पेपर आपके पास आया, ऑब्जेक्टिव एग्जाम आपने पहले बार दी। एक बात ध्यान चाहूं बच्चों, गार्जियंस आप भी इसको देख रहे हैं, सुने, ये एग्जाम केवल स्कॉलरशिप का मकसद नहीं होता हमारा। इस एग्जाम का मकसद केवल स्कॉलरशिप नहीं है, केवल एडमिशन नहीं है। इस एग्जाम का मकसद है कि पांचवीं, छठी, सातवीं में ही बच्चे को बता दिया जाए कि ओएमआर सीट क्या होती है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम क्या होती है। क्योंकि साहब NEET और JEE या कोई भी एग्जाम देना कॉम्पिटिटिव, करीब करीब एग्जाम्स आजकल कहाँ होती है, ओएमआर पे होती हैं। तो आप सोचो कि एक पांचवी क्लास का बेटा बेटी आज ओएमआर को भर रहा है, हो सकता है उसे गलतियां हो गई होंगी, हो सकता है एग्जाम को ढंग से नहीं दे पाया होगा, फिर भी उसने एक कदम बढ़ाया अपने अच्छे भविष्य की तरफ। तो ये वीडियो सॉल्यूशन आप देख रहे हैं, हर क्लास का अलग अलग वीडियो सॉल्यूशन है, पूरा वीडियो सॉल्यूशन देखें। आपको किसी भी प्रश्न में लगता है कि हमने सॉल्यूशन गलत दे दिया या कि गलत है, तो प्लीज आप अपना नाम, अपनी क्लास, अपना रोल नंबर और क्वेश्चन नंबर लिख के मेरे इस नंबर पे double nine two eight seven three double eight double eight WhatsApp कर दें आप लोग। बोलो हाँ या ना। और 27 तारीख की ही रात को 9 बजे इस पेपर की आंसर शीट भी आपके पास आ जाएगी। इस पेपर की आंसर शीट भी आज 27 फरवरी को ही रात को 9 बजे हमारी साइट पे, साइट कौन सी, D T S E dot C L C Parivar dot in, यानी इस एग्जाम की जो भी हिस्ट्री है वो सारी यहीं रहेगी। अब फिर से एक बार स्लाइड देख लें, D T S E dot C L C Parivar dot in. Okay, exam हो गई, वीडियो सॉल्यूशन देख लिया, डाउट खत्म हो गए, आंसर मिला लिए, नंबर जोड़ लिए। ओके डियर, रिजल्ट कब आएगा? ध्यान आपको, रिजल्ट आएगा 3 मार्च को शाम को 5 बजे। हाँ, वो साइट पे जाओ, देखो आप साइट पे जाओगे, ये रिजल्ट की साइट खुलेगी 3 तारीख को ही 5 बजे। देखो ये रहा, अपना रोल नंबर फीड करो, अपना मोबाइल नंबर फीड करो। अब पुरस्कार कब दिए जाएंगे, लो लिस्ट पड़ी, वैसे आपको पता है आपके पेपर के लास्ट पेज पे देखा होगा ना, ये किस जिले में हम लोग कब आ रहे हैं। बाकी स्लाइड भी देख लो आप हमारी साइड पे। हाँ, SIKAR, चूरू, झुंझुनू, अजमेर, राजसमंद की डेट्स हम होली के बाद देंगे, क्योंकि आपको पता 5 मार्च से लेके 16 मार्च तक लगातार मैं फंक्शन कर रहा हूं। हाँ, मैं खुद आ रहा हूं साहब, बिल्कुल बिल्कुल 29 के 29 जिले में खुद कवर करने आऊंगा। नो डाउट लोड रहेगा, भागादौड़ी रहेगी, लेकिन दोस्तों झोंपड़ी में बैठी खोपड़ियों को आगे बढ़ाना, प्रतिभाओं को तलाश कर आगे लेके जाना, मेरे जैसे बहुत से और भी श्रवण गांव में बैठे होंगे, मेरे से बहुत से श्रवण को श्रवण CLC तक के मुकाम पे पहुंचाने का अभियान आखिरी सांस तक रहेगा मेरा। CLC बाई चांस नहीं है साहब। आज के 26 साल पहले जब SIKAR में मैंने कोचिंग स्टार्ट किया था, माफी चाहता हूं गलत शब्द काम ले रहा हूं, अपने आप में कैरियर का सुसाइड केस था ये। आज तो लोग नकल करते हैं यहां, आज तो चलते हुए बाजार में कोई भी अपने ठेला लगा लेता है, लेकिन हमने SIKAR की जमीन पे एक बीज बोया, उस बीज की खुशबू है कि आज हजारों हजारों बेटा बेटी हर साल CLC के माध्यम से मेडिकल में जाता, IT में जाता, एनआईटी में जाता है। CLC ना किसी की होड़ में बनी, ना किसी को तोड़ के बनी। CLC मूल बीज है, एक विचार बीज है जो जमी फोड़ के बनी। और इसीलिए दोस्तों आज 270 गार्जियन सब सोच के देखो, राजस्थान के 29 जिले 270 सेंटर पे एक टाइम एग्जाम, पेपर की क्वालिटी आपके सामने है, अल्टीमेट पेपर, उसका रिजल्ट कब आएगा, आप वीडियो सॉल्यूशन देख रहे हैं, आप की देख रहे हैं, उसके बाद फंक्शन, और हर जिले पर आकर, ऐसा नहीं कि एग्जाम करा ली फिर मैं आओ SIKAR आ जाओ हमारे पुरस्कार लेने, क्यों भाई SIKAR क्यों आओ, SIKAR तो बाद की बात है। आपके जिले पर आकर आपका पुरस्कार वितरण किया जाएगा। डेट और टाइम आप जरूर प्लीज वॉच कर लें। हाँ, पुरस्कार वितरण समारोह में सभी मेरे अपने सादर आमंत्रित हैं। जिन बच्चों ने एग्जाम दी है उनको तो आना ही आना है, अन्य बच्चे भी MOTIVATIONAL सेमिनार भी होगा हमारा वहां, उसको सुनना भी आप आना चाहें तो आप आ सकते हैं। वैसे इस कोरोना के टाइम में मेरे शाम के लाइव सेशन से बहुत से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष मेरे अपने जुड़े हुए हैं। आपको ध्यान है ना, मैं डेली शाम को साढ़े छह बजे CLC Sikar Facebook page, CLC Sikar YouTube channel और श्रवण CLC मेरे जो पेज है उन सब पे साढ़े छह लाइव आता हूं। आज मुझे बहुत अच्छा लगा। आज लेटेस्ट वीडियो से पहले ही हमारे भरतपुर के दो बहुत ही गांव के सिंपल से किसान भाई आए, उन्होंने कहा चौधरी साहब हम आपका लाइव देखते हैं, तो सिर्फ मेरे आंखों पानी आ गया। उस दिन पता लगा कि दोस्तों हकीकत ये है, भगवान कृष्ण की बात आज बहुत अच्छी लगी कि यदि कर्म को मन से किया जाए तो फल की इच्छा करने की कहीं आवश्यकता नहीं है, फल भगवान अपने आप देता है, तो दे रहा CLC को। ओके, वापस पॉइंट पे आते हैं। ठीक है डियर, तो एग्जाम हो गई, वीडियो सॉल्यूशन देख लिया, की आ गई। 5 मार्च से 16 मार्च तक आपको फंक्शन में आना है। हाँ भाई, फंक्शन में आने के लिए, पुरस्कार के लिए आपको अपने एडमिट कार्ड, प्रवेश पत्र की कॉपी साथ लानी होगी। और एक बात निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप फंक्शन में नहीं आ पाए तो फिर पुरस्कार देने के लिए संस्था की व्यवसायिक जिम्मेदारी नहीं है, फ्रेंडली जिम्मेदारी फिर भी हमारी है। हाँ, SIKAR कभी आओगे तो दिया दिया जाएगा। आप सोचो कि उदयपुर फंक्शन था, मैं वापस उदयपुर पुरस्कार देने आऊंगा, संभव नहीं हो सकता। हाँ, SIKAR आने के बाद आप पुरस्कार बाद में ले सकते हैं। मैं बहुत गहरी बात कह रहा हूं। फंक्शन जिस डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर फंक्शन पे आपको पुरस्कार लेना है तो प्लीज खुद आना पड़ेगा, एडमिट कार्ड साथ लाना होगा, और नगद पुरस्कार के लिए आपको अपना आधार कार्ड भी साथ लाना होगा। और इसके अलावा मैं इस वीडियो से सब अपनों से अपील करता हूं, जो जिंदगी में कुछ करना चाहते हैं, जो जितना जानते हैं दोस्तों जो जीना जानते हैं वो काम सिखाती है CLC. CLC जीतना सिखाती है, जीना सिखाती है। ये सुनना देखना है तो आपका अपना श्रवण आपके खुद के जिले में आ रहा है आपसे बात करने के लिए। हर दिन सुबह शाम दोनों टाइम मीटिंग्स, लोड रहेगा पर फिर भी एक जुनून है। फिर किसी झोंपड़ी में बैठी खोपड़ी को IT में भेजना है, फिर किसी सामान्य से परिवार के बच्चे को दिल्ली एम्स भेजना है। साहब सपने बड़े हैं तो काम तो करना ही पड़ेगा ना, सपने बड़े हैं तो जगना ही पड़ेगा ना साहब। कलाम साहब की बात साहब बहुत अच्छी लगती है कि सपने वो नहीं होते सोने के बाद आते हैं, सपने वो होते हैं जो सोने नहीं देते हैं। और इसी सपनों को पूरा करने के लिए हम जिले जिले, गांव गांव, डगर डगर घूम रहे हैं। क्योंकि माफी चाहता हूं उन लोगों के तो बहुत रखवाले हैं जिनके घर में अर्थ भी है और गाइडलाइन भी है। श्रवण और CLC तो उनके सारथी हैं जिनके घर में ये नहीं पता IT medical क्या होती है। अर्थ का भी थोड़ा अभाव है, थोड़ा भाव गाइडलाइन का भी है। वो घबराए नहीं, आपके साथ आपका श्रवण है ना, आपकी CLC है ना। ओके डियर, तो बहुत सारी बातें हैं। फंक्शन में आना है, किस दिन किस जिले में आपका फंक्शन है उस दिन आना है। डेढ़ से दो घंटे आपके साथ रहूंगा, बातें करेंगे। और मेरे सारे अपने, प्लीज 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 निवेदन है आपके भाई का, सारे अपने इस विजयोत्सव में, इसको नाम विजयोत्सव है, पर पुरस्कार वितरण समारोह बोल दो, चाहे विजयोत्सव बोल दो, आप सब सादर आमंत्रित। ओके, thank you, जय CLC.
Hello everyone, myself Kavita Rajput, team CLC. Today we will discuss about DTSE paper 2022. First question है which of the following force is a contact force, यानी हमें बताना है कि निम्न में से जो भी फोर्स है वो कौन सा है एक जो संपर्क बल है। तो हम जानते हैं फोर्स ऑफ ग्रेविटी नहीं होता है, मैग्नेटिक फोर्स भी नहीं होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी नहीं होगा, लेकिन जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन होता है वो क्या होता है, कॉन्टेक्ट फोर्स होता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है two objects repel each other, this repulsion could be due to. दो वस्तुएं एक दूसरे को प्रतिकर्षित करती है, यह प्रतिकर्षण हो सकता है। यानी हमें यहाँ पूछा है किसी रिपल्शन के बारे में, तो वो होगा आइदर ए मैग्नेटिक और एन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, यानी यहाँ पे हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा। थर्ड क्वेश्चन है if we apply oil on door hinges the friction will. तो हमें बताना है कि फ्रिक्शन क्या होगा। तो हम जानते हैं कि फ्रिक्शन ऑयल से क्या होगा, डिक्रीज होगा, यानी यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Fourth question, a toy car released with the same initial speed will travel fastest on, यानी एक समान प्रारंभिक चाल से चलती हुई कोई खिलौना कार का सबसे अधिक, मतलब वो तेजी से कब चलेगी, जब फ्रिक्शन कम होगा, यानी पॉलिश्ड मार्बल सरफेस। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है an object is vibrating at 50 hertz, what is its time period. देखिए हर्ट्ज यानी हमारे को यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दी हुई है और टाइम पीरियड पूछा है, तो हम जानते हैं टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, वन अपॉन न्यू। अगर हम इसे सोल्व करेंगे तो ये हो जाएगा वन अपॉन फिफ्टी, तो हमारे पास फाइनली आंसर आ जाएगा पॉइंट जीरो टू सेकेंड। ओके, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन है, loudness of sound depends on, यानी ध्वनि की जो प्रबलता होती है वो किसके ऊपर डिपेंड करती है। तो हम जानते हैं कि जो एम्पलीट्यूड होता है यानी जो आयाम होता है उसके ऊपर ध्वनि की प्रबलता निर्भर करती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो सेवन नंबर क्वेश्चन है, an electric current can produce, यानी विद्युत धारा उत्पन्न कर सकती है। तो देखिए विद्युत धारा यानी इलेक्ट्रिक करंट उत्पन्न कर सकती है, chemical heating and magnetic effect, यानी ये तीनों के तीनों ही कोई भी जो इलेक्ट्रिक करंट होती है वो प्रोड्यूस कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, eight number question, which of the following metals is used in electroplating to make object appear shining, यानी शाइनिंग के लिए यूज करेंगे हम क्रोमियम, यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए आप, part of eye which control the light entering is called, यानी हमें देखना है कि नेत्र का वह भाग जो प्रवेश करने वाले प्रकाश को नियंत्रित करता है। तो हमें पता है कि जो आइरिस होती है वो इसे क्या करती है, कंट्रोल करती है, यानी फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए ten number question, A diminished virtual image can be formed by which of the following, यानी हमें देखना है कि वर्चुअल इमेज किससे बनेगी। तो हम जानते हैं कि जब भी हम कॉन्वेक्स मिरर यूज करते हैं तो हमें इस प्रकार की इमेज मिलती है। देखिए next question, 11 number question, a virtual image 3 times the size of object is obtained with a concave mirror of radius of curvature 36 centimeter. The distance of the object from the mirror is. हम जानते हैं ये फॉर्मूला ये पहले भी आ चुका है, one upon F equals to one upon V plus one upon U. अब बच्चों यहाँ पे आपको साइन का ध्यान रखना है कि यहाँ वी और यू जो है वो नेगेटिव में अगर अपन रखेंगे, क्योंकि इसकी थ्योरी कुछ इस प्रकार है कि हमें इनको नेगेटिव में रखना ही पड़ेगा, तो फाइनली हमारे पास जब हम कैलकुलेशन करेंगे तो ये आंसर भी नेगेटिव में आएगा और आंसर आएगा हमारे पास माइनस ट्वेल्व सेंटीमीटर। ओके, तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। आप लोगों को यही फॉर्मूला अप्लाई करना है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the focal length of a convex mirror is 20 centimetre, its radius of curvature will be. तो हम जानते हैं सिंपली यहाँ पे क्या हो जाएगा, इस 20 का डबल हो जाएगा और फाइनली रेडियस ऑफ कर्वेचर हमें मिल जाएगी। तो 20 का डबल सीधा सा हमें करना है, तो यहाँ पे 40 सेंटीमीटर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। बहुत इजी सा क्वेश्चन था। देखिए 13 number question, sun appears to move from east to west around the earth, this means that earth rotates from, यानी हमें देखना है पृथ्वी के चारों ओर सूर्य पूर्व से पश्चिम की ओर गति करता प्रतीत होता है, इसका अर्थ है कि पृथ्वी घूर्णन करती है। तो हमें ये देखना है कि अर्थ कैसे घूर्णन करेगी, अर्थ का रोटेशन कौन सी डायरेक्शन से किधर की तरफ रहेगा। तो हम जान सकते हैं कि अगर हमें सन दिया है ईस्ट टू वेस्ट, तो अर्थ का आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल इसका अपोजिट यानी वेस्ट टू ईस्ट हो जाएगा। I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा। देखिए next question, fourteenth number question है, which of the following is not a source of air pollution, यानी एयर पोल्यूशन का सोर्स कौन सा नहीं है। तो देखिए ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट ये तो है सोर्स एयर पोल्यूशन का, बर्निंग ऑफ फायरवुड ये भी क्या है सोर्स है, पावर प्लांट भी क्या है सोर्स है, लेकिन जो विंड मिल यानी पवन चक्की होती है वो वायु प्रदूषण का सोर्स नहीं होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fifteenth number question, which one of the following solutions will not conduct electricity, यानी इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कौन सा नहीं करता है। तो हम जानते हैं कि ये सारे के सारे जो ऑप्शंस हैं वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, जबकि वेजिटेबल ऑयल इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं कर सकता, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाने के लिए या तो हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन होने चाहिए या हमारे पास क्या होने चाहिए, फ्री आयंस होने चाहिए। वेजिटेबल ऑयल में ये दोनों ही चीजें नहीं होती है, जिस वजह से यहाँ पे हमारा आंसर क्या चला गया, वेजिटेबल ऑयल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, sixteenth number question, physics part का लास्ट क्वेश्चन है, the outermost layer of earth is called, यानी हमें देखना है कि पृथ्वी की सबसे बाहरी परत क्या कहलाती है। तो बच्चों बिल्कुल सीधा सा आंसर है कि पृथ्वी की सबसे बाहरी परत क्या होती है, क्रस्ट होती है, यानी भूप्रपटी होती है। देखिए सेवनटीन नंबर जो क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार है, the units use in the formation of polymer, यानी पॉलीमर के फॉर्मेशन में कौन सी यूनिट्स जो है वो यूज होती है। तो हम जानते हैं वो यूनिट्स क्या होती है, मोनोमर होती है। चलिए next question, which of the following mixture is known as water gas, यानी हमें देखना है कि इनमें से कौन सा एक मिक्सचर है जो वाटर गैस फॉर्म करता है। देखिए वाटर गैस का फॉर्मूला हम जानते हैं CO plus H2 होता है, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण जो होता है, मिक्सचर जो होता है, वही क्या होता है, वाटर गैस होता है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 19, chemical formula of hydrochloric acid. देखिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो फॉर्मूला है सिंपली हम लोग जानते हैं HCl होता है। क्या होता है? HCl, यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या है, एकदम करेक्ट है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20, देखिए लिथियम का एटॉमिक नंबर, यानी हमें देखना है atomic number of lithium is, हम लोग जानते हैं फर्स्ट पे होता है हाइड्रोजन, सेकंड पे होता है हीलियम एंड थर्ड पे होता है लिथियम। तो यहाँ पे एटॉमिक नंबर लिथियम का कितना है बच्चों, 3 है। I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कुछ इस प्रकार है, which of the following element is metal, यानी हमें देखना है कि कौन कौन से एलिमेंट यहाँ पे मेटल है। देखिए सोडियम है, मैग्नीशियम है, हीलियम है। हम लोग जानते हैं हीलियम क्या होती है, एक नॉन मेटल होती है, जबकि सोडियम और मैग्नीशियम दोनों ही क्या है, मेटल है। यानी यहाँ पे थर्ड ऑप्शन एकदम करेक्ट है, यानी बोथ फर्स्ट एंड सेकंड। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, inert gases are also known as by the following name, यानी इनर्ट गैस को हम और कौन कौन से नेम से जानते हैं। तो हम सभी लोग जानते हैं कि जो इनर्ट गैसेस होती है वो जनरली रिएक्शन नहीं करती है, इसलिए हम इन्हें क्या बोलते हैं, नोबल गैस बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, नोबल गैस। यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। तो I hope आप लोगों को समझ आ रहा होगा कि इनके सॉल्यूशंस किस प्रकार से आप लोगों को करने थे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है 23 number question, molecular formula of water is, यानी हमें देखना है कि वाटर का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है। बच्चों हम बार बार बोलते हैं H2O H2O, तो यहाँ पे आप लोगों को सिंपली आंसर देना था कि H2O क्या है, वाटर का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या है, एकदम करेक्ट है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 24, In which of the following state is water at room temperature, यानी वाटर जो होता है वो रूम टेम्परेचर रूम टेम्परेचर पे किस स्टेट में प्रेजेंट होता है। तो हम जानते हैं कि जो वाटर है वो सॉलिड फॉर्म में भी प्रेजेंट हो सकता है, लिक्विड में भी हो सकता है और गैस में भी हो सकता है। लेकिन रूम टेम्परेचर पे वाटर क्या होता है बच्चों, लिक्विड फॉर्म में प्रेजेंट होता है। यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, तो first Man made fully synthetic fibre, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इसका आंसर क्या है? नाइलॉन। नाइलॉन क्या था? First man made fully synthetic fibre था। ओके, तो इसका आंसर क्या हो गया? First option nylon. आगे देखिए 26 number question, ancient form of fossil coal is, यानी हमें बताना है कि जो फॉसिल कोल होता है उसका ओल्डेस्ट फॉर्म कौन सा था, यानी सबसे ओल्डेस्ट फॉर्म हमें पता लगाना था। तो हम सभी जानते हैं कि जितना भी कोल है, फॉसिल कोल है, उसका ओल्डेस्ट फॉर्म एंथ्रेसाइट होता था। क्या होता था बच्चों? एंथ्रेसाइट। जो हम जानते हैं लास्ट लेयर होती है उसे हम क्या बोलते हैं? एंथ्रेसाइट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों? इसका आंसर हो जाएगा। I hope आप लोग समझ रहे होंगे। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेचुरल गैस मेनली कंटेन्स, यानी हमें देखना है कि नेचुरल गैस जो होती है वो मेनली क्या कंटेन करती है। तो हम सभी जानते हैं कि जो मीथेन होती है, क्या होती है बच्चों? मीथेन जो होती है वो मेनली नेचुरल गैस में प्रेजेंट होती है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा? एकदम करेक्ट। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है 28 number question, the full form of CNG। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था कि सीएनजी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो हम जानते हैं compressed natural gas is full form of CNG। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The non metal used in vulcanization of rubber is, यानी रबर के वल्केनाइजेशन में हमें कौन सा नॉन मेटल यूज करना होता है, जो होता है बच्चों सल्फर। बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था ये भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The metal that forms a self protecting self protecting film of oxide to prevent corrosion is, यानी हमें यह देखना था कि कोरोजन से अगर सेल्फ प्रोटेक्टिंग लेयर कोई एलिमेंट बना रहा है तो वो कौन सा होगा और उसकी ऑक्साइड की लेयर बनती है, इतना हिंट भी दिया है। तो हम जानते हैं कि एल्यूमिनियम जो होता है अब वो खुद के चारों तरफ क्या बना लेता है बच्चों, ऑक्साइड की सेल्फ प्रोटेक्टिंग लेयर बना लेता है, जिससे ये कोरोजन से रेजिस्टेंट होता है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि इसका आंसर क्या होएगा, सेकंड ऑप्शन यानी एल्यूमिनियम इसका आंसर होएगा। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 31 देखिए आप लोग, which of the following is combustible. Combustible यानी जो जल जाता है, दहनशील होता है, उसे क्या बोलते हैं हम? कंबस्टिबल। तो बताइए क्या कभी आयरन की नेल कंबस्टिबल होती है? नहीं। क्या स्टोन पीसेस कंबस्टिबल होते हैं? नहीं। तो फिर क्या होता है? पेपर जो होता है वो क्या होता है? कंबस्टिबल होता है। ग्लास भी नहीं होगा, आयरन नेल भी नहीं होगी, स्टोन पीसेस भी नहीं होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? पेपर जो है वो क्या है? एक कंबस्टिबल सब्सटेंस है। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Starting from the base Of the flame a flame has, यानी ये पूछ रहा है कि किसी भी फ्लेम की अगर हम बात करें तो उस फ्लेम में कितने जोन होते हैं, यानी फ्लेम को कितने जोन में डिवाइड किया गया है। तो हम जानते हैं फोर जोन में हम किसी भी फ्लेम को डिवाइड करते हैं। ओके, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 33 नंबर क्वेश्चन, जो केमिस्ट्री का लास्ट पोर्शन है, लास्ट क्वेश्चन है। देखिए नेचुरल फाइबर्स आर, यानी हमें देखना है कि नेचुरल फाइबर इनमें से कौन कौन से हैं। देखिए बच्चों, कॉटन क्या होता है, एक नेचुरल फाइबर होता है, वूल भी क्या होता है, एक नेचुरल फाइबर होता है, सिल्क भी क्या होता है, एक नेचुरल फाइबर होता है। यानी यहाँ पे सारे के सारे नेचुरल फाइबर के आंसर हैं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, fourth option all of these. देखिए 34 number question, ecological importance of earthworms is that, यानी हमें देखना है कि अर्थवर्म का जो इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस होता है वो इनमें से क्या होगा। तो हम जानते हैं कि ये कभी भी प्लांट रूट को डैमेज नहीं करता है, तो ये रॉन्ग हो गया। सेकंड ऑप्शन की तरफ चलते हैं, it takes organic matter from the soil surface deeper into the soil for absorption. बिल्कुल सही है कि ये मृदा परत से कार्बनिक पदार्थों को पादपों द्वारा अवशोषण हेतु मृदा की गहराई में ले जाते हैं, इसीलिए अर्थवर्म क्या होता है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है फार्मिंग के लिए। चलिए सेकंड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 35 number question, fertilizers are chemically rich in, यानी हमें देखना है कि इनमें से कौन सा है जो फर्टिलाइजर में यूज होता है। तो हम जानते हैं नाइट्रोजन भी फर्टिलाइजर में यूज होता है, फास्फोरस भी होता है और पोटेशियम भी होता है, तीनों ही हाई अमाउंट में यूज होते हैं, यानी ऑल ऑफ these क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। 36 नंबर क्वेश्चन है, अ थ्रेटन्ड स्पीसीज is, यानी हमें देखना है कि संकटग्रस्त जातियां कौन-कौन सी होती है। तो हम जानते हैं कि यहाँ पे जितने भी ऑप्शंस हैं ये सारे के सारे ही क्या है, थ्रेटन्ड स्पीसीज में आते हैं, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 37 number question, when was the project tiger started, यानी जो बाघ परियोजना है वो कब स्टार्ट हुई थी। तो हम जानते हैं 1 अप्रैल 1973, यानी 1973 1 अप्रैल को ये स्टार्ट हुई थी। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल correct. 38 number question, the clone sheep Dolly was created through which of the following technique given below.
देखिए, क्लोन भेड़ डोली निम्न में से किस तकनीक से बनाई गई थी? तो हम जानते हैं कि जब न्यूक्लियर ट्रांसफर हुआ था, क्लोनिंग हुई थी, तो क्लोनिंग बाय न्यूक्लियर ट्रांसफर से क्या बनाई थी? डोली भेड़ बनाई गई थी। यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, केंद्रक स्थानांतरण द्वारा क्लोनिंग, क्लोन, क्लोन थी डोली भेड़। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The physical and physiological connection between maternal body and embryo is. तो हम सभी जानते हैं कि जो प्लेसेंटा होती है वो क्या होती है, यहाँ पे फिजिकल एंड फिजियोलॉजिकल कनेक्शन होती है between maternal body and embryo. तो प्लेसेंटा यानी यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। 40 नंबर क्वेश्चन है, living cells were first observed, observed by, यानी हमें देखना है कि फर्स्ट लिविंग सेल को किसने ऑब्जर्व किया था। तो हम जानते हैं कि ल्यूवेन हॉक ने फर्स्ट टाइम इसे ऑब्जर्व करा था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है 41 number question, the concept of omnis cellula e cellula regarding cell division was first proposed by, यानी हमें देखना है कि ये जो ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला है सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया था। तो हम जानते हैं कि यहाँ पे रुडोल्फ विर्चो ने इसे प्रतिपादित किया था। चलिए, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 42 नंबर क्वेश्चन है, is a good example of nitrifying bacteria. तो हम जानते हैं कि जो नाइट्रोमोनास और जो नाइट्रोबैक्टर होते हैं दोनों ही क्या होते हैं, गुड नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं। तो यहाँ पे बोथ 1 एंड 2 क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 43 number question, fungus from which the antibiotic penicillin was obtained. तो पेनिसिलिन हम जानते हैं को फंजाई से ऑब्टेन हुई थी और उस फंजाई का नाम क्या था, पेनिसिलियम नोटेटम। क्या था, पेनिसिलियम नोटेटम। यानी यहाँ पे थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 44 number question, which oxides are responsible for acid rain. तो हम जानते हैं कि जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है और जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है दोनों ही रेस्पॉन्सिबल होते हैं एसिड रेन के लिए। यानी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, both 1 and 2। Next question की तरफ बढ़ते हैं। 45 number question, Ganga Ganga action plan was launched in. तो हम जानते हैं कि कानपुर सिटी के अंदर गंगा एक्सप्लेन, एक्शन प्लान जो है वो लॉन्च करा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which gland is mixed gland, यानी हमें देखना है कि मिश्रित ग्रंथि कौन सी है। तो हम जानते हैं कि जो पेनक्रियाज होती है वो एक क्या होती है, मिक्स ग्लैंड होती है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। Which hormone is the primary sex hormone of male, यानी हमें देखना है कि जो नर होता है उसका प्राथमिक लैंगिक हार्मोन कौन सा होता है। तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, टेस्टोस्टेरोन क्या होता है इसका आंसर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 48 number question, the waves produced on the earth's surface is called, यानी पृथ्वी की सतह पर उत्पन्न होने वाली तरंगों को क्या कहते हैं? तो इन तरंगों को हम कहते हैं सेस्मिक वेव, यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 49 number question, sets of reproductive terms are given below, choose the set that has incorrect combination, यानी हमें इनमें से इनकरेक्ट कॉम्बिनेशन को सेलेक्ट करना है। तो देखिए sperm, testis, sperm duct, penis, correct है ये तो। मेंस्ट्रुएशन, एग, ओविडक्ट, यूट्रियस, ये भी क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। आगे देखते हैं स्पर्म, ओविडक्ट, एग, यूट्रियस। देखिए इसको देखते ही आप लोगों को यहाँ पे इनकरेक्ट लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए स्पर्म, स्पर्म के बाद यहाँ पे ओविडक्ट आ गया, जो कि क्या है, बिल्कुल रॉन्ग है, यानी यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। नीचे दिया गया समुच्चय प्रजनन संबंधों का है जिसमें गलत संयोजन, तो हमें क्या देखना था, इसमें रॉन्ग स्टेटमेंट चेक करना था। तो आपको ये पढ़ना होता है कि यहाँ पे पूछा क्या गया है, तो रॉन्ग था स्टेटमेंट, तो वो कौन सा है, थर्ड ऑप्शन, यानी आंसर हो गया अपना थर्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 50 number question, the disease caused by protozoa is, यानी प्रोटोजोआ से जो डिजीज होती है उसका नाम क्या है। तो हम जानते हैं कि जो मलेरिया होता है वो किससे होता है बच्चों, प्रोटोजोआ से होता है।
Good morning students, myself Eddie Vyas, Team Mathematics. Welcome to CLC online platform for the video solution for the class 8. First question is that A plus B, A multiply B plus C is equals to AB plus AC. अब इसके बारे में बताना है कि ये कौन सी प्रॉपर्टी है। यहाँ पर तीन प्रॉपर्टी दी गई है, commutative law, associative law and distributive law. क्रम विनिमय नियम, साहचर्य या फिर वितरण का नियम। अब ये यहाँ से देखने पे मालूम चल रहा है कि तीन अपने पास में वेरिएबल्स हैं ए, बी एंड सी। अब ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लाई। ब्रैकेट में अपने पास में है दो वैल्यूज, तो ए मल्टीप्लाई होगा पहले बी के साथ में, तो A B plus A multiply होगा सी से, it is A C, that is equals to our R H S. अब ये आर एच एस आ गया। अब ये प्रॉपर्टी कौन सी होती है कि ए डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है बी एंड सी के साथ, so that one is the distributive property. So answer is three. Next question is question number fifty two, the multiplicative inverse of minus two upon five. Minus two upon five का आपको बताना है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, या फिर बात करें गुणन प्रतिलोम की, तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होता क्या है कि ऐसा नंबर जिसको आप किस वैल्यू के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे कि आपको उसकी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी मिल जाए, और मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती है वन। हिंदी में बात करें तो गुणन प्रतिलोम किसी नंबर को किससे अपन गुणा करेंगे कि उसका गुणन तत्समक आ जाए, तो ये गुणन तत्समक भी क्या होगा, वन होगा। तो नंबर ए है, इसको आप मल्टीप्लाई करोगे इसके रेसिप्रोकल के साथ में वन अपॉन ए, ए से ए कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा क्या, इनडायरेक्टली अपने पास में बचेगा वन। तो माइनस टू अपॉन फाइव है, इसका आपको ले लेना है क्या, सिंपली रेसिप्रोकल, तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा फाइव अपॉन माइनस में टू। तो नेगेटिव नंबर है तो नेगेटिव नंबर का रेसिप्रोकल भी क्या होगा, नेगेटिव होगा, या फिर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स भी क्या होगा, नेगेटिव। तो ऑप्शन आप मैच कर लो, minus five upon two, that is option number two. Next question is, next question है the rational number that does not have a reciprocal, यानी कि ऐसा कौन सा नंबर अपने पास में होगा, वह परिमेय संख्या जिसका व्युत्क्रम नहीं होता है। तो अब यहाँ पर देखो अपने पास में ऑप्शन है जीरो, वन, माइनस वन और ट्वेल्व। अगर मैं बात करूं ट्वेल्व की तो ट्वेल्व का रेसिप्रोकल अपने पास में होगा that is one upon twelve. Minus one का रेसिप्रोकल अपने पास में है, माइनस वन का माइनस वन ही हो जाएगा। वन का भी रेसिप्रोकल क्या होगा, वन ही होगा। फिर बचा जीरो, जीरो का जब आप रेसिप्रोकल लिखोगे, सपोज जीरो को मैं जीरो अपॉन वन कह दूं तो ये क्या हो जाएगा वन अपॉन जीरो। तो ये रेसिप्रोकल तो है लेकिन यहाँ पर वैल्यू आपकी कैसी हो जाती है, अनडिफाइंड हो जाती है। और अनडिफाइंड का मतलब आप कह सकते हो अपरिभाषित, जिसको हम परिभाषित नहीं कर सकते। तो आंसर क्या हो जाएगा, option number first zero. Next question है क्वेश्चन नंबर 54, और 54 कहता है the root of the equation. आपको इसका रूट बताना है। रूट का मतलब ये हुआ कि वह है x की वैल्यू। अब ये इक्वेशन आपके पास में x में है, x की ऐसी क्या वैल्यू रखोगे कि ये जो कंप्लीट है ये इसका LHS equals to हो जाए RHS के। तो इसको आप सोल्व करोगे तो ये है 11x minus five minus x plus six equals to two x plus seventeen. अब आप यहाँ पे ये करो कि जो वेरिएबल टर्म्स हैं उनको आप एक साथ रखो। ये हो गया 11x minus x, two x का आप ट्रांसफर करोगे LHS की तरफ तो ये हो जाएगा माइनस में two x. Right hand side में आपके पास है सेवनटीन, सिक्स को आप शिफ्ट करोगे माइनस सिक्स और ये आ जाएगा माइनस प्लस का हो जाएगा फाइव।
इलेवन माइनस एक्स हो गया टेन एक्स, और टेन में से टू एक्स जाएगा आपके पास में रह जाएगा eight x equals to seventeen minus six is eleven, और इलेवन प्लस फाइव is sixteen. तो x की वैल्यू क्या होगी सिक्सटीन अपॉन एट, और एट से डिवाइड करोगे तो एट टू जा सिक्सटीन, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे टू। ठीक है, ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 54। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। अब 55 में देखो three by fourth part of a number is five more than its two by third part. This statement in the form of an equation. किसी संख्या का तीन बटा चार भाग उसके दो बटे तीन भाग से पांच अधिक है, समीकरण के रूप में यह कथन है। तो आपके पास में यहाँ पे चार ऑप्शन है, यह कथन या फिर जो अपने पास में स्टेटमेंट दिया हुआ है उसको आप किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हो। देखो क्या कहता है, three part of a number, किसी संख्या का तीन बटे चार, तो वो संख्या अपन यहाँ पर मान लेंगे कि माना दैट नंबर बी एक्स, तो वो नंबर अपन ने एक्स मान लिया है। एक्स का क्या लेना है, थ्री बाई फोर्थ पार्ट, तो three by fourth part of x is, यानी कि ये किसके इक्वल है, five more than, five more than का मतलब कि जो भी आएगा उससे फाइव ज्यादा है, इट्स टू बाई थर्ड, इसके दो बटे तीन भाग से ज्यादा है, तो ये हो गया टू बाई थ्री किसका, एक्स का। ये आपके पास में ये इक्वेशन दे देगा, तो ये हो गया थ्री बाई फोर, ऑफ का मतलब हो जाता है मल्टीप्लाई, आप एक्स से मल्टीप्लाई करोगे, ये हो गया three by four x equals to two x by three plus five. अब इस फॉर्म में आपके पास में यहाँ पे इक्वेशन नहीं है, तो इससे मिलती जुलती यहाँ पर देखो टू बाई थ्री एक्स, ठीक है टू बाई थ्री एक्स है, माइनस में थ्री बाई फोर एक्स हो सकता है क्या, बिल्कुल हो सकता है कि जब आप थ्री एक्स को इधर शिफ्ट करोगे, इक्वल में कहता है फाइव, लेकिन जब इक्वल में फाइव जाएगा तो यहाँ पर माइनस फाइव आ जाएगा, ना कि प्लस का फाइव, तो ऑप्शन फर्स्ट कैसा हो जाएगा, गलत। टू बाई थ्री एक्स हो गया, ये रहा, माइनस में फाइव, इसके साथ माइनस में फाइव नहीं है तो ऑप्शन नंबर ये भी गलत हो जाता है। फिर है option number third three by four x, बिल्कुल है three by four x equals to two by three x plus five, तो ये एज इट इज आपको आंसर दिया हुआ, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number three is correct answer. Next question है question number 56, if x is an even number then the consecutive even number is, यदि x एक सम संख्या है तो उसकी क्रमागत सम संख्या क्या होगी। अब देखो सम संख्या के बारे में यहाँ पर अपने को मालूम होना चाहिए कि सम संख्याएं कौन सी होती हैं। सम संख्या जिसको हम कहते हैं इवन नंबर्स, तो जब भी पहला आपके पास में जाता two four six eight and so on, इस तरीके से आपके पास में इवन नंबर है। इवन नंबर की डेफिनेशन क्या हुई, a number divisible by two, या फिर आप कह सकते हो it is a multiple of multiple of 2। या तो वो नंबर 2 से डिविजिबल होना चाहिए या फिर वो नंबर मल्टीपल ऑफ 2 होना चाहिए। अब देखो यहाँ पर एक नंबर उसने कह दिया है कि एक नंबर अगर x है तो उसका कंसेक्यूटिव यानी कि जस्ट इसके बाद में आने वाला इवन नंबर कौन सा होगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि इनका जो डिफरेंस है कितने का चलता है, 2 पे आप प्लस टू करोगे नेक्स्ट मिलेगा, 4 पे आप प्लस टू करोगे नेक्स्ट इवन नंबर आएगा, 6 पे प्लस टू करोगे नेक्स्ट इवन नंबर आएगा। तो डिफरेंस कितने का हो जाता है, 2 का। तो इसके जस्ट नेक्स्ट जो नंबर आएगा that is x plus two, तो ये हो जाएगा आपके पास में ऑप्शन नंबर 2। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास में question number 57, the digits of a two digit number differ by 3। दो अंकों की एक संख्या के अंकों के मध्य 3 का अंतर है। तो यहाँ पर हम मान लेंगे कि जो दो डिजिट का नंबर है that is x Y, ये दो डिजिट का नंबर हो गया, ये हो गया आपका वंस प्लेस पे इकाई अंक, और ये हो गया आपका दहाई का अंक टेंस डिजिट। ठीक, अगर मैं इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म लिखना चाहूं तो ये टेंस पे है तो ये हो जाएगा टेन एक्स और ये हो जाएगा प्लस वाई। अब क्या कहता है आगे, इनका जो डिफरेंस है, जो ये डिजिट्स हैं एक्स और वाई, इन दोनों के बीच में डिफरेंस है 3 का, तो x minus x minus y is equals to 3, ये हो गया। अब फिर कहता है if the digits are interchanged and the resulting number is added to the original number, यानी कि डिजिट्स को आपको क्या कर देना है चेंज। पहले आपके पास में था एक्स वाई जो आपका क्या रहने वाला है ओरिजिनल नंबर जो अपन लेके चल रहे हैं। अब डिजिट्स को आप चेंज करोगे तो ये हो जाएगा वाई एक्स और इसके अकॉर्डिंग इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म क्या हो जाएगी ten y plus x and the resulting number, resulting number आपके पास में ये है y x is added to the original number. तो एक्स वाई पे ओरिजिनल नंबर पे आपके पास में रिजल्टिंग नंबर है वाई एक्स, तो ये आपने ऐड कर दिया, is added to the original number we get 143। दोनों का ऐड करने पे आपको क्या मिलता है 143 मिलता है। What can be the original number, तो ओरिजिनल नंबर पूछा है आपको एक्स वाई बताना है। अब ये आ गई अपने पास में दो वेरिएबल में, इसको आप कन्वर्ट करोगे, ये हो गया इसकी expanded form ten x plus y plus ten y plus x equals to one forty three. X और वाई में अपने पास में रिलेशन है x minus y equals to three, तो या तो आप x के लिए वैल्यू निकालोगे, यहां से मैं क्या कह सकता हूं कि x is equals to three plus y, तो ये हो गया टेन, x की जगह आपने क्या कह दिया थ्री प्लस वाई, plus y plus ये टेन वाई और प्लस एक्स की जगह हो गया three plus y equals to one forty three. इसको सॉल्व कर लो। सॉल्व करने पे क्या आ जाएगा, सॉल्व करने पे है टेन थ्री जा thirty plus ten y plus y ten y plus three plus y equals to one forty three. तो y वाली टर्म्स आपके पास में एक ये है, एक ये है और एक ये और एक ये, तो टोटल y कितने हो गए टेन और टेन ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी two, तो twenty two y equals to one forty three. ये थर्टी हो गया, थर्टी और थ्री थर्टी थ्री, राइट साइड में आप ट्रांसपोज करोगे तो माइनस थर्टी थ्री, तो ये हो जाएगा आपके पास में नंबर कितना, three minus three zero, four minus three one और ये हो गया वन। तो ट्वेंटी टू वाई की वैल्यू आ गई आपके पास में वन हंड्रेड टेन, तो वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेंटी टू से आप इसको नंबर को डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा, y is equals to five. तो y की वैल्यू आपके पास में फाइव आ गई। ये हो गया कौन सा ओरिजिनल नंबर अपने पास में था एक्स वाई, तो वंस डिजिट आपको मिल गई फाइव और ये वैल्यू के बारे में पूछा है तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, इन दोनों का डिफरेंस कितने का है, थ्री का, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री प्लस वाई, तो थ्री प्लस वाई की वैल्यू फाइव हो गई, फाइव प्लस थ्री is eight, तो x की जगह आप क्या रख दोगे एट, तो आंसर क्या हो जाएगा एटी फाइव, ये आपका आंसर होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 58, the angle sum of a convex polygon with n number of side, n number of side के लिए फॉर्मूला होता है n minus two multiply by one eighty. ये आपके पास में फॉर्मूला होता है क्वाड्रिलेटरल्स में जब भी आप बात करेंगे तो क्वाड्रिलेटरल में जो भी क्वाड्रिलेटरल होता है एंगल सम प्रॉपर्टी आपकी होती है ट्राइंगल के लिए, तो ट्राइंगल में एंगल सम होता है 180 डिग्री। तो अब आगे जो भी शेप आपके पास में आएगी, सपोज ये अपने पास में आ गया एक क्वाड्रिलेटरल है, इसको आप दो ट्राइंगल्स में ब्रेक करोगे तो इसमें एंगल सम प्रॉपर्टी हो जाएगी 180 डिग्री और यहाँ पर प्रॉपर्टी हो जाएगी 180 डिग्री। आगे आप जाओगे पेंटागोनल शेप के लिए, इसको भी आप ट्राइंगल्स में ब्रेक करोगे, पहला ट्राइंगल, दूसरा और ये तीसरा, इसकी एंगल सम प्रॉपर्टी 180, इसकी हो जाती है 180 और इसकी भी हो जाती है 180, यानी कि थ्री टाइम्स ऑफ 180 डिग्री। यहाँ पर नंबर ऑफ साइड्स कितनी थी, नंबर ऑफ साइड्स आपके पास में फाइव थी, यहाँ पर नंबर ऑफ साइड्स कितनी थी फोर थी, और यहाँ पर मल्टीप्लाई में 180 कितनी टाइम्स है टू टाइम्स, तो इसका फॉर्मूला हो जाता है टू मल्टीप्लाई 180 और इसका हो जाता है three multiply 180। Similarly hexagonal shape के लिए आप जाओगे First triangle, second triangle, third और ये फोर्थ। तो फोर टाइम्स आपके पास में कितना आ रहा है 180 डिग्री। नंबर ऑफ साइड्स यहाँ पर कितनी हो जाती है 6, और यहाँ पर है नंबर ऑफ साइड्स 5। अब देखो यहाँ पर डिफरेंस कितने का है भाई, 5 साइड्स थी, 3 टाइम आपके पास में 3 ट्राइंगल्स में ब्रेक हो रहा है, और यहाँ पर आपके पास में 4 साइड्स थी तो यहाँ पर आया है 2, यहाँ पर 6 साइड्स थी तो 4 टाइम्स आपके पास में 180 डिग्री, या फिर उसको 4 ट्राइंगल्स में ब्रेक किया जा सकता है। अब यहाँ पर डिफरेंस है आपके पास में 2 का, तो 4 और 2 के बीच में डिफरेंस 2 का, 5 और 3 के बीच में डिफरेंस 2 का, 6 और 4 के बीच में डिफरेंस 2 का। तो फॉर्मूला यहाँ पर जनरेट हो जाता है कि अगर मैं इसको कहूँ कि ये एन साइड है तो यहाँ पर डिफरेंस आपका लिया जा रहा है नंबर ऑफ साइड और इसके बीच का, तो ये हो गया एन माइनस टू और मल्टीप्लाई में कितना चलता है 180 डिग्री। तो आपके पास में आंसर क्या रहेगा, n minus two multiply by 180। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास 59, how many sides does a regular polygon have if each of its interior angle is 165। एक समबाहुभुज में कितनी भुजाएं होती हैं? समबाहुभुज या फिर रेगुलर पॉलीगन की आप रेगुलर पॉलीगन की बात करेंगे तो ऐसा पॉलीगन जिसकी सारी की सारी साइड्स कैसी हो, सेम, एक जैसी हो, लेंथ सेम होंगी, हर एक एंगल उसका इक्वल होगा। और आगे कहता है यदि इसका प्रत्येक आंतरिक कोण 165 डिग्री है तो आंतरिक कोण इंटीरियर एंगल आपके पास में 165 डिग्री दिया गया है। और फिर ये कहता है कि नंबर ऑफ साइड्स आपको बतानी है, तो अभी जस्ट लास्ट वाला क्वेश्चन था कि interior angle n minus two multiply by 180 degree is equals to आपके पास में कितना हो गया 165 है। ये तो है कंप्लीट एंगल सम, ठीक है, और आपके पास में दिया गया कितना 165। अब यहाँ पर आप दूसरी प्रॉपर्टी भी यूज कर सकते हो, इस फॉर्मूले से यूज करना चाहें तो ये भी है। एक्सटीरियर एंगल के लिए आपके पास में फॉर्मूला चलता है क्या कि number of side multiply by angle is equals to 360 degree. यहाँ पर एक्सटीरियर एंगल के लिए चलता है कि कोई भी आपके पास में पॉलीगन होगा उसका जो एक्सटीरियर एंगल है, बाह्य कोण है, उनका जो सम है कितना होता है 360 डिग्री। अब आपके पास में यहाँ पर देखो एक कोण इंटीरियर एंगल आपके पास में दिया गया 165 डिग्री, तो इसका आप बहिष्कोण निकालोगे तो 180 में से आप 165 को माइनस कर दो तो कितना आ जाएगा आपके पास में 15, तो 15 डिग्री हो गया। तो number of sides multiply angle हो गया आपके पास में एक्सटीरियर का 15 डिग्री is equals to कितना हो जाएगा 360 डिग्री। तो एन की वैल्यू है 15 से आप इसको डिवाइड कर लोगे तो आंसर आ जाएगा 24। तो वो जो भी पॉलीगन था उसमें नंबर ऑफ साइड्स कितनी होंगी 24 होंगी, ठीक है। और अगर इस फॉर्मूले से आप करना चाहें तो इंटीरियर एंगल आपको दिया है 165 डिग्री, और जो आपके पास में लास्ट क्वेश्चन था कि एंगल सम किसी भी पॉलीगन के लिए n minus two multiply by one eighty degree होता है, ये तो कंप्लीट एंगल सम है। अब आपके पास में एक इंटीरियर एंगल का दिया हुआ है तो डिवाइड बाई कितना कर दोगे, n, it is equals to 165 degree है, तो ये एक एंगल का मेजरमेंट हो जाएगा। ये हो गया n minus two multiply 180 degree is equals to 165 into n. अब इसको आप सॉल्व कर लोगे तो भी आंसर कितना आएगा, 24 आएगा। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number 60, if all the four sides of a parallelogram are equal. अब देखो यहाँ पर सिंपल एक प्रॉपर्टी का काम है, है ना, यदि एक समांतर चतुर्भुज की चारों भुजाएं समान हो तो चारों भुजाएं समान किस किस में होती है, या तो होता है स्क्वायर में, या तो होता है स्क्वायर में, वर्ग में, या फिर होता है किसमें, रोम्बस, ठीक है। अब अच्छा क्वेश्चन चेंज हो गया, क्वेश्चन है ये। अब यहां पर आपको कहता है कि पैरेललोग्राम है, इक्वल एडजेसेंट एंगल है, चारों भुजाएं समान है, तो चारों भुजाएं समान के लिए दो ही बातें अपने पास में, या तो वो क्या होगा स्क्वायर होगा, या फिर वो क्या होगा रोम्बस होगा, या तो समचतुर्भुज होगा या फिर वर्ग होगा। दूसरा कहता है कि आसन कोण 120 डिग्री, 120 डिग्री है और 60 डिग्री के हैं, तो चतुर्भुज का नाम होगा। अब देखो यहां पर अगर मैं स्क्वायर की बात करूं तो स्क्वायर में सारे के सारे एंगल कैसे होते हैं, इक्वल, और मेजरमेंट उनका होता है 90 डिग्री। तो यहां से रेक्टेंगल हट गया क्योंकि इसमें कोई भी अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, काइट में एडजेसेंट साइड्स इक्वल होती है लेकिन चारों साइड इक्वल नहीं होती है। तो चारों साइड के लिए दो ही ऑप्शन आपके पास में, स्क्वायर या फिर रोम्बस। अब स्क्वायर का भी हट गया क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे एंगल कितने के होते हैं 90 डिग्री, तो ये ऑप्शन भी चला गया, तो बचा क्या आपके पास में रोम्बस। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। या फिर दूसरी अगर आप बात करना चाहो तो ये रोम्बस है, रोम्बस में सारी साइड कैसी हो गई, इक्वल हो गई, ठीक है। अब ये एंगल, अब पैरेललोग्राम तो है, अपोजिट साइड्स पैरेलल होंगी और इनके जो एडजेसेंट एंगल्स हैं, जो आसन कोण हैं, उनका जो योग है वो कितना होगा, हमेशा 180 डिग्री ही होगा। तो देखो 120 और प्लस 60 डिग्री भी कितना होता है, 180 डिग्री। तो ये सारी चीजें किसी में होंगी, समचतुर्भुज में होंगी। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया क्वेश्चन नंबर 61, और 61 देखो कहता है ये कि the four angles of a quadrilateral are in the ratio. एक चतुर्भुज के चारों कोणों का अनुपात दिया गया है, एक अनुपात, दो अनुपात, तीन अनुपात, चार। चार कोण है तो यहां पर आपको एंगल सम मालूम होना चाहिए कि एक चतुर्भुज में या फिर क्वाड्रिलेटरल में जो एंगल सम है वो कितने का होगा, 360 डिग्री का। अब रेशियो आपको दे दिया 1 2 3 और 4, तो यहाँ पर जो कॉमन था वो आप मान लोगे कि भाई मल्टीपल ऑफ एक्स है, तो पहला एंगल हो जाएगा वन एक्स, जिसको आप क्या कह दोगे एक्स, दूसरा हो जाएगा टू एक्स, तीसरा हो जाएगा थ्री एक्स और चौथा हो गया फोर एक्स। इन सभी का सम किसके इक्वल आएगा, 360 डिग्री के इक्वल। तो टोटल कितना हो गया, x plus two x three x, three और थ्री सिक्स और plus four ten x equals to three sixty degree. तो एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 36 डिग्री। अब यहाँ पर पूछा है कि छोटे कोण का माप है, स्मॉलेस्ट एंगल, तो यहाँ पर देखो रेशियो में सबसे छोटा कोण है 1, तो 1 की वैल्यू आपको क्या हो गई x, और x की वैल्यू क्या हो गई 36 डिग्री। तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, 36 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 62, when a die is thrown, जब एक पासे को फेंका जाता है तो संभावित परिणामों की संख्या क्या होगी, total number of possible outcomes, यानी कि डाइस को जब आप थ्रो करोगे तो वहां पर क्या क्या आ सकता है। तो एक डाइस है, बहुत खेला अपन ने लूडो में, तो उस डाइस के ऊपर या तो नंबर 1 आएगा, 2 आएगा, 3 4 5 6। अब इससे ज्यादा वहां पे कोई भी पॉसिबल आउटकम नहीं है, क्योंकि वहां पर जो टोटल सरफेसेस होती हैं वो कितनी होती हैं, 6 फेसेस, और हर एक के ऊपर पर्टिकुलर एक नंबर, एक डिजिट होता है 1 से लेके 6 तक। तो ये ही इसके पॉसिबल आउटकम है। तो टोटल पॉसिबल आउटकम कितना हो जाएगा, 6। नेक्स्ट क्वेश्चन है 62, the pie chart is divided into, pie chart जो पाई चार्ट होता है आपके पास में सर्कल की तरह होगा, तो ये भी आपका एक ग्राफ का टॉपिक है। Is divided into, किस में डिवाइड होता है, तो ऑप्शन इसका हो जाएगा आपका सेक्टर्स, जिनको अपन कहते हैं, सॉरी सेक्टर्स हो जाएगा त्रिज्या खंड। इस तरीके से होता है पाई चार्ट आपका, ये इनको सेक्टर्स में डिवाइडेड किया गया होता है। कोई भी वैल्यू यहाँ पर दी जाती है, या तो परसेंटेज में होती है या फिर डिग्रीज में हो सकती है, what ever किसी भी वैल्यूज में दी जाती है। कुल मिला के क्वेश्चन अपने पास में ये है कि इनको किस में डिवाइड किया जाता है। तो ये देखो दो त्रिज्या से घिरा हुआ जो क्षेत्रफल है उसको आप क्या कहते हैं, या तो हम बोलेंगे सेक्टर्स, और हिंदी में बात करें तो उसको कहते हैं त्रिज्या खंड। तो आंसर इसका हो जाएगा option number 3, sectors. Next question है आपके पास में question number 64, telemarks are used to find. Telemarks का यूज किसके लिए किया जाता है? देखो लोअर लिमिट, अपर लिमिट और क्लास मार्क के लिए तो होता ही नहीं है, ठीक है। आवृत्ति या फिर फ्रीक्वेंसी की बात करें, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन है आपके पास में कि एक क्लास में कुछ बच्चे हैं, नंबर ऑफ चिल्ड्रन, और इधर ले लिया अपन ने क्लास कि फर्स्ट क्लास में मान लो फाइव स्टूडेंट है, सेकंड क्लास में टेन स्टूडेंट है एंड सो ऑन। अब इनको टेली मार्क्स जब तुम लोग बताओगे तो टेली मार्क्स किसके लिए रिप्रेजेंट करा जाता है, नंबर ऑफ चिल्ड्रंस या किसी भी नंबर ऑफ वॉट कोई भी आपके पास में यहाँ पर ऑब्जेक्ट दिया जा सकता है, जिनको अपन क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी, ठीक है, आवृत्ति। तो फाइव है तो फाइव के लिए आप लिखो one two three four five, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी आपके पास में टेली मार्क्स होगा तो टेली मार्क्स इसको रिप्रेजेंट करेगा नंबर ऑफ चिल्ड्रन को इन this case. आगे अगर और भी कोई ऑब्जेक्ट अपने पास में आता है जो पर्टिकुलर किसी के नंबर को रिप्रेजेंट करेगा तो नंबर को ही अपन यहाँ पर क्या कहते हैं, फ्रीक्वेंसी, यानी कि कितनी बार वो वहां पर आ रहा है या फिर कितने number of students, number of childrens जो भी हैं। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 65, a child has a block. अब देखो यहाँ पर ब्लॉक दिए गए हैं A B C, A B C D E A. एक बच्चे के पास एक घन के आकार का एक ब्लॉक होता है जिसके प्रत्येक फलक पर एक अक्षर लिखा होता है, जैसा कि नीचे दिखाया गया। एक घन को एक बार फेंका जाता है तो ए प्राप्त करने की प्रायिकता आपको यहाँ पर बतानी है। तो देखो ए आपके पास में दो कंडीशन में है, एक तो ये है और एक ये है। तो टोटल आपके पास में one two three four five six है। तो टोटल पॉसिबल आउटकम तो आपके पास में कितने होंगे, सिक्स। और उनमें से ए आपको चाहिए तो ए कितनी बार अकर हो रहा है, टू टाइम। तो आंसर कितना हो जाएगा, टू बाई सिक्स, जिसके लिए हम क्या देंगे, टू से ये डिविजिबल हो जाएगा, टू वन जा टू एंड टू थ्री जा सिक्स। आंसर क्या हो जाएगा, वन अपॉन थ्री। ठीक है, ये हो गया इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाई चार्ट से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पास में है। ये एक पाई चार्ट दिया है, सेक्टर ए है, सेक्टर बी है और सेक्टर सी है। ए को दिया गया है थर्टी परसेंट, बी को दिया गया है फोर्टी परसेंट और सी को दिया गया है थर्टी परसेंट। तो टोटल आपके पास में हंड्रेड परसेंट हो रहा है। अब क्वेश्चन ये कहता है the central angle for sector A, A के लिए सेंट्रल एंगल कितना होगा। अब देखो किसी भी पाई चार्ट के लिए सेंट्रल एंगल, टोटल एंगल होता है 360 डिग्री। जब भी आप एक पॉइंट से एंगल बनाओगे 360 डिग्री का तो एक कंप्लीट रिवोल्यूशन आपके पास में जाएगा। तो यहाँ पर देखो ये कंप्लीट रिवोल्यूशन है तो ये 360 डिग्री का होगा। यहाँ पर आपको वैल्यूज दी गई है परसेंटेज में, तो 100% की वैल्यू किसके इक्वल आ गई, 360 डिग्री के इक्वल आ गई। अब आपको पूछा है सेक्टर ए के लिए सेंट्रल एंगल कितना, तो सेक्टर ए में परसेंटेज देखो कितना है 30%, तो यहाँ से आप 1% की वैल्यू निकाल लो, 1% की वैल्यू 360 डिग्री डिवाइड बाई 100। फिर आपको चाहिए 30% सेक्टर ए के लिए, तो 30% की वैल्यू है तो इसको किससे आप मल्टीप्लाई कर दोगे 30% से, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, बचा क्या 36 मल्टीप्लाई बाई 3, ये आ गया 108 डिग्री सेक्टर ए के लिए। तो आपके पास में ऑप्शन हो गया ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी का ही, what is the difference between the central angle for sector B and sector C. अब बी के लिए देखो, बी के लिए आपको चाहिए, बी के लिए एंगल चाहिए, तो देखो या अपन ने यहाँ पर अभी अभी लास्ट क्वेश्चन में निकाला है, 100% की वैल्यू कितनी हो गई 360 डिग्री, और 1% की वैल्यू हो जाती है 360 डिग्री डिवाइड बाई 100, तो ये 1% की वैल्यू आपको चाहिए बी का और सी का। तो बी में है 40%, तो 1% की वैल्यू है 360 डिवाइड बाई 100, 40% की वैल्यू चाहिए तो मल्टीप्लाई बाई 40 कर दो। फिर आगे बात सी की, 1% की वैल्यू 360 डिवाइड बाई 100 और 30% इसको गिवन है तो 30 से आप मल्टीप्लाई कर दोगे, तो ये 0 से 0 कैंसिल, ये आ गया 140 डिग्री, और यहाँ पर अपन ने निकाला ही था सेक्टर ए और सी के लिए सेम है 108 डिग्री। अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस पूछा है तो डिफरेंस देख लो कितने का है, 144 में से 108 को माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, 148 माइनस करेंगे, 144 माइनस 108, ये आ जाएगा इसका 96, नहीं नहीं 96 नहीं आएगा, माइनस गलत हो गया, 108 को माइनस करना है, ये आ गया 6, ये आ जाएगा 36, तो आंसर इसका हो जाएगा 36 डिग्री। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, how many non square numbers lie between the pair of numbers 80 square and 81 square. संख्या 80 का स्क्वायर और 81 के स्क्वायर के युग्म के बीच में कितनी गैर वर्ग संख्याएं होंगी, यानी कि नॉन स्क्वायर नंबर आपको चाहिए। तो इसका सीधा सीधा फॉर्मूला चलता है 2n।
तो आप यहाँ पे रखोगे टू एन और एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, आपके पास में दो नंबर दिए हुए हैं 80 स्क्वायर एंड 81 का स्क्वायर, तो छोटा नंबर आपके पास में है 80, तो 2 को आप 80 से मल्टीप्लाई कर दो कितना आ जाएगा 160। तो इन दोनों के बीच में आपके पास में कितनी संख्याएं होंगी, 160 संख्याएं होंगी। फिर है next question, question number 69, the smallest number by which 32, the smallest number by which 32 should be multiplied so as to get a perfect square number, यानी कि 32 को आप किससे गुणा करेंगे कि आपके पास में एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर आ जाए, तो इसका प्राइम फैक्टराइजेशन कर लोगे। 32 है तो 32 को आप क्या कह दोगे, 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2 multiply 2, 5 time हो जाएगा, 2 2 जा 4, 2 जा 8, 2 जा 16, 2 जा 32। अब देखो इसको बनाना है परफेक्ट स्क्वायर, तो दो दो का पेयर आप लेके चलोगे। अब यहाँ पर देखो 2 का पेयर नहीं बन रहा तो आपको एक एक्स्ट्रा 2 की जरूरत पड़ेगी, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे आप, 2 से। अब 32 को 2 से मल्टीप्लाई करोगे कितना आ जाएगा 64, और 64 किसका स्क्वायर होता है, 8 का स्क्वायर, तो 64 क्या हो जाएगा परफेक्ट स्क्वायर। तो 32 को किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा फर्स्ट। ठीक है, तो देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर 70। दो संख्याओं के वर्गों का योग 145 है, यदि एक संख्या का वर्गमूल 3 है तो दूसरी संख्या होगी। देखो क्या कहते हैं, दो संख्याओं का वर्ग यानी कि x square plus y square equals to 145। फिर नेक्स्ट है कि एक संख्या का वर्गमूल 3 है, तो यहां से मान लेते हैं कि एक संख्या कौन हुई, x, तो x का वर्गमूल अपने पास में कितना हुआ, 3। अब यहां से अपने को x का मान चाहिए, तो दोनों तरफ हम क्या करेंगे, स्क्वायर, तो इधर स्क्वायर करोगे तो रूट हट जाएगा, तो x बराबर 3 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 9, तो ये तो मिल गया अपने पास में x। तो यहाँ पर देखो 9 रख दो तो ये हो गया 9 स्क्वायर प्लस y का अपने को मालूम नहीं है अभी, y निकालना है, इक्वल्स टू 145। तो y square बराबर क्या हो जाएगा 145, 9 का स्क्वायर इधर आ जाएगा माइनस में, तो 9 का स्क्वायर होता है 81, तो y square बराबर 145 में से 81 को माइनस करोगे यह आ जाता है 64। अब अपने को y का मान चाहिए, तो y बराबर इसका ले लोगे स्क्वायर रूट, तो ये स्क्वायर स्क्वायर रूट से कैंसिल हो गया और 64 का स्क्वायर रूट हो जाता है 8, तो ये हो गया y का मान। ठीक है, तो x का मान आ गया 9 और y का मान आ गया कितना 8। तो यहाँ पर क्या कहता है दूसरी संख्या क्या है, तो दूसरी संख्या अपने पास में कितनी आ गई, 8 आ गई। तो x का पहली संख्या अपने पास में कौन सी थी, 9, और दूसरी संख्या हो गई अपने पास में 8। अब उसके बाद में है next question, question number 71, if the volume of cube, volume दिया गया है एक घन का, और घन का वॉल्यूम क्या होता है, Side multiply side multiply side, ये होता है किसका, एक घन का आयतन। कितना दिया गया है, 4913 centimetre cube, it is equals to 4913 centimetre cube. इसको आप क्या कह सकते हो, ये एक साइड में कह देता हूं, दैट इज ए, तो ये हो गया a to the power 3 is equals to 4913। A को ए से मल्टीप्लाई करोगे, मल्टीप्लाई ए तो क्या हो जाएगा, a to the power 3 equals to 4913 आपको दिया गया है। Then length of side of cube is, तो इस क्यूब की साइड क्या हो जाएगी, यानी कि आपको ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो ए इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, इसका क्या लेना आपको, क्यूब रूट किसका, 4913 का। तो क्यूब रूट निकालने के लिए आप क्या कर दोगे, इसका फैक्टराइजेशन कर दोगे, तो 4913, तो 4913। अब इसको आप सोल्व करोगे, किसका आएगा, 17 से शायद इसमें डिवाइड जाना चाहिए, 15 रह गई, ये आ गया, तो ये चला जाएगा 8 टाइम डिवाइड, 136 आपके पास आएगा, क्या बचेगा 15, और फिर लास्ट में आ जाएगा 3, ये चला जाएगा 9 टाइम, ये आ गया 289, फिर 17 से चला जाएगा 17 टाइम, और फिर 17 से चला जाएगा 1 टाइम। तो इसका क्यूब रूट कितना हो जाएगा, 3 का पेयर बनाओगे क्यूब रूट के लिए तो आंसर क्या हो जाएगा कि 4913 is equals to 17 multiply 17 multiply 17। Cube root निकालोगे तो क्यूब रूट निकालने के लिए इसकी पावर कितनी हो गई, 7 to the power 3, power 3 से क्यूब रूट कैंसिल हो जाएगा तो क्या बच जाएगा 17, और यूनिट आपके पास में कितनी है सेंटीमीटर, तो आंसर भी किसमें आ जाएगा सेंटीमीटर में। तो आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर 2 17 सेंटीमीटर। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, क्यूब रूट ऑफ 0.001331, तो इसका आंसर आपके पास में हो जाएगा वन थ्री थ्री वन। तो देखो इसको आप पहले विदाउट पॉइंट आप लिखोगे तो ये हो जाएगा वन थ्री थ्री वन। पॉइंट के बाद में दो जीरो है तो एक बार जीरो को छोड़ दो, ये चला जाएगा थ्री से डिवाइड, नहीं सीधा जाएगा इलेवन से, इलेवन वन जा इलेवन, टू और थ्री, वन ट्वेंटी वन टाइम। फिर वापस इलेवन से जाएगा डिवाइड इलेवन टाइम और फिर इलेवन से जाएगा वन टाइम। तो यहाँ पर देखो इसका क्यूब रूट कितना हो गया इलेवन, विदाउट पॉइंट अपन ने करा है। अब पॉइंट के साथ में आप करोगे तो यहाँ पर देखो क्या हुआ, zero point zero zero one three three one. अब इसको आप क्या लिख सकते हो, one three three one divide by one two three four five six, तो टेन टू द पावर सिक्स आप ले सकते हो। जब आप इसका क्यूब रूट लोगे तो वन थ्री थ्री वन का तो आ गया इलेवन, डिवाइड में जीरो का आप हाफ कर दो, सिक्स जीरोज हैं तो बाहर कितनी आ जाएंगी, दो जीरोज आ जाएंगी क्या, बिल्कुल आ जाएंगी। क्यूब रूट लेना है ना आपको तो थ्री थ्री का पेयर चाहिए। या फिर अगर मैं आप यहाँ पर ये कहूँ, ये हो गई टेन टू द पावर सिक्स, इसकी पावर कितनी हो गई वन अपॉन थ्री, तो पावर से पावर को कैंसिल करोगे तो टेन टू द पावर टू, यहाँ पर कितना आ जाएगा हंड्रेड, तो इलेवन को हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो आंसर कितना हो जाएगा zero point one one, option number three. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास सेवेंटी थ्री कि five hundred four plus p is a perfect cube, एक पूर्ण घन संख्या है, यानी कि यहाँ पर p में कितना आप रखोगे वैल्यू कि ये एक पूर्ण घन संख्या बन जाए, परफेक्ट क्यूब बन जाए। तो यहाँ पर सीधा आंसर है कि फाइव हंड्रेड फोर के जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो जो नेक्स्ट नंबर है परफेक्ट क्यूब में दैट इज फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व। तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व बनाने के लिए p की वैल्यू क्या होगी, तो p की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर है, ट्वेल्व बनाने के लिए आप कितना ऐड कर दोगे, आंसर हो जाएगा एट, आंसर हो जाएगा एट। ठीक है, फाइव हंड्रेड फोर है प्लस पी करोगे, इसके आगे वाला नंबर है पाँच सौ बारह, तो पाँच सौ बारह में से पाँच सौ चार को आप माइनस कर दो तो ये पी की वैल्यू आ जाएगी, माइनस करते कितना हो गया आठ आ गया, तो पी की वैल्यू कितनी हो गई आठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventy four, the ratio four ratio twenty five to percentage is, इसको परसेंट में कन्वर्ट करना है तो फोर रेशियो ट्वेंटी फाइव क्या हो जाएगा फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव, परसेंट में लेके जाने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ट्वेंटी फाइव से हंड्रेड कैंसिल हो गया फोर टाइम, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा इसका सिक्सटीन परसेंट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है अ टॉय मार्क्ड, एक खिलौना है जिसकी कितनी वैल्यू रखी गई है फोर्टी, इज अवेलेबल फॉर थर्टी टू, यानी कि फोर्टी रुपी तो उसकी मार्क प्राइस है।
मार्क्ड प्राइस जो लेबल है उसके ऊपर लिखा है रुपीज फोर्टी और वो अवेलेबल कितने में है, तो अगर उसकी सेलिंग प्राइस की बात करी जाए तो वो कितने में सेल हो रहा है, बत्तीस रुपए में। तो ये कहता है कि what percent discount given on the mark price, यानी कि कितने परसेंट का डिस्काउंट हो गया। तो यहाँ पर देखो रुपए में जब बात करोगे तो डिस्काउंट कितने का मिल गया भाई, चालीस रुपए की थी, बत्तीस रुपए में दे रहा है, तो कितने का डिस्काउंट आ गया, आठ रुपए की छूट अपने को मिल जाती है। अब ये आठ इस मार्क्ड प्राइस का कितना परसेंटेज है, यही तो पूछा है कि फोर्टी के ऊपर जो डिस्काउंट दिया गया है आठ रुपए का, तो वो कितना परसेंट हुआ, यानी कि यही तो पूछा है कि what percent of eight is of rupees forty, तो ये हो जाएगा eight upon forty, percent value के लिए मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड आप कर दोगे, जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, फोर से एट कैंसिल हो जाएगा टू टाइम, और टू को टेन को मल्टीप्लाई करोगे कितना हो गया ट्वेंटी परसेंट। तो उसने कितने परसेंट का डिस्काउंट दिया था, ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दे दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventy six, there are one thousand two hundred seventy five trees in a Chaudhary farm. एक चौधरी फार्म है जिसके पास में कितने ट्रीज हैं, one thousand two hundred seventy five trees हैं। अब इसमें से कहता है कि आउट ऑफ this thirty six percent, छत्तीस फीसदी, तो थर्टी सिक्स परसेंट किसका, thirty six percent of one thousand two hundred seventy five, ये कौन है, ये है पेड़ फलों के, तो ये फ्रूट्स हो गए, तो उतने उसके चौधरी फार्म में लगे हुए हैं फ्रूट्स। तो पूछा है how many trees of fruits are there in Chaudhary farm, तो छत्तीस परसेंट की वैल्यू पूछी है, तो छत्तीस परसेंट की वैल्यू निकालो, छत्तीस percent means thirty six upon hundred, of का मतलब मल्टीप्लाई, और ये हो गया वन टू सेवन फाइव। अब इनको आप कैंसिल आउट कर लो, तो कैंसिल आउट करने पे जो भी आंसर आएगा क्या आएगा देखो, वन टू, आप सीधे फाइव से मल्टीप्लाई कर लो, मल्टीप्लाई के डिवाइड, फाइव टू ज़ा टेन, और ये भी चला जाएगा फाइव से, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये हो गया thirty six, multiply two fifty five divide by twenty, फिर ये चला जाएगा फाइव से, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फिर ये फोर से चला जाएगा नाइन टाइम, कितना बच गया नाइन मल्टीप्लाई बाई फिफ्टी वन, तो नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, तो फोर फाइव नाइन जो ट्रीज हैं उसके पास में क्या होंगे, फ्रूट के ट्रीज हैं। ठीक है, ये हो गया आपका question number seventy six. Next question है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, और क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है what will be the selling price if a profit of five percent is made. देखो सेलिंग प्राइस आपको पूछी है, ठीक है, विक्रय मूल्य पूछा है, सेलिंग प्राइस आपने फाइंड आउट करनी है और देखो दिया हुआ क्या क्या है कि एक साइकिल है कितने में अवेलेबल है 700 में, तो देखो कॉस्ट प्राइस कितनी है 700, और उसके ऊपर ओवरहेड यानी कि अतिरिक्त शुल्क हो सकता है, उसकी रिपेयरिंग करी हो या फिर कुछ मॉडिफाई किया हो, तो ओवरहेड जो चार्जेस हैं वो है फिफ्टी रुपीज। तो टोटल यहाँ पर कॉस्ट प्राइस होगी आपके पास में 750, ठीक है। और इसके ऊपर उसको क्या मिलता है, प्रॉफिट मिलता है, और प्रॉफिट परसेंट कितना दिया हुआ है, फाइव परसेंट का प्रॉफिट लेता है वो सेलिंग करने के बाद में, यानी कि फाइव परसेंट जो भी प्रॉफिट और लॉस होता है वो किसके ऊपर होता है, कॉस्ट प्राइस के ऊपर होता है। तो फाइव परसेंट आप कॉस्ट प्राइस का निकाल लो, तो five percent of seven hundred and fifty, तो ये हो जाएगा five upon hundred multiply by seven fifty, zero से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, फाइव फाइव ज़ा twenty five two thirty seven divide by ten है, तो ये हो जाएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव का उसको प्रॉफिट मिला है। तो सेलिंग प्राइस आपकी क्या हो जाएगी, selling price is equals to cost price plus profit. Cost price आपकी कितनी हो गई सेवन हंड्रेड फिफ्टी, और प्रॉफिट कितने का हो गया थर्टी सेवन पॉइंट फाइव का हो गया। दोनों को ऐड कर दोगे, ये ऑप्शन नंबर टू seven hundred eighty seven point fifty पैसे, ये हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट है आपके पास <coughs> sorry, the expression four x y plus seven is in, ये आपको एक एक्सप्रेशन दिया है, एक व्यंजक है और ये कितने वेरिएबल्स में है ये यहाँ पर पूछा है। तो वेरिएबल देखो आपके पास में कितने वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल है एक्स और वाई, तो सीधा सीधा आंसर हो जाता है इन टू वेरिएबल्स। हिंदी में बात करें तो दो चरों में ये एक व्यंजक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास question 79, the area of rectangle, एक रेक्टेंगल का, एक आयत का आपको क्षेत्रफल बताना है जिसकी लेंथ और ब्रेथ, लंबाई और चौड़ाई क्या क्या दे दी, लंबाई है आपके पास में नौ वाई और चौड़ाई है फोर वाई स्क्वायर। तो देखो जो आयत का जो क्षेत्रफल होता है, area of rectangle that is equals to length multiply by breadth. तो लेंथ कितनी हो गई नौ वाई, और नौ वाई को किससे मल्टीप्लाई कर देना है फोर वाई स्क्वायर से। तो मल्टीप्लाई करोगे नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करोगे, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, वाई को वाई स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो y to the power three, तो thirty six y to the power three. Option कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है एटी, इसकी वैल्यू पूछी है, एक एक्सप्रेशन आपको दिया गया है। तो देखो वैल्यू क्या हो जाएगी, x माइनस वाई मल्टीप्लाई करना है X plus Y plus Y minus Z multiply by Y plus Z plus Z minus X multiply Z plus X. Distributive property का यूज करेंगे, x पहले मल्टीप्लाई होगा x से तो क्या दे देगा x square plus X Y, फिर y को आप मल्टीप्लाई करोगे माइनस एक्स वाई और माइनस में वाई स्क्वायर, ये तो हो गया इसका। अब बात करेंगे इसकी y की वैल्यू y से मल्टीप्लाई फिर z से multiply, y square plus Y Z, अब माइनस जेड मल्टीप्लाई होगा y से फिर z से, तो ये हो जाएगा माइनस वाई जेड और माइनस में z to the power two, z to the power two, फिर प्लस यहाँ पर हो जाएगा जेड स्क्वायर प्लस में एक्स जेड माइनस में एक्स जेड और माइनस में एक्स स्क्वायर। तो कुछ एक वैल्यूज यहाँ पे कैंसिल आउट हो रही है, एक्स स्क्वायर प्लस में है, एक्स स्क्वायर माइनस में है, लास्ट लास्ट ये कैंसिल हो गया, minus X Z plus X Z cancel हो गया, Z square minus Z square cancel, minus Y Z plus Y Z cancel, यहाँ पर क्या हो जाएगा एक्स वाई से एक्स वाई कैंसिल हो जाएगा, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल हो गया, सारी की सारी टर्म क्या हो जाती है यहाँ पर कैंसिल हो जाती है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपके पास में zero. Option number first correct है। इसको डायरेक्ट वैसे भी कर सकते थे आइडेंटिटी लगा के, x minus Y X plus Y क्या हो जाता है X square minus Y square, फिर प्लस ये क्या हो जाएगा Y square minus Z square, next क्या हो जाएगा Z square minus X square, सारी की सारी वैल्यू एक दूसरे से कैंसिल हो जानी है और आंसर क्या आ जाएगा जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है the multiple multiplicative inverse, multiplicative inverse पूछा है। तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है कि ऐसा नंबर जिसको उसी से ही मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा वन आएगा। तो ten to the power five है, इसका रेसिप्रोकल ले लोगे तो one upon ten to the power five, दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर कितना आएगा वन। तो इसका जो रेसिप्रोकल है क्या हो गया one upon ten to the power five. अब इस फॉर्म में आपके पास में आंसर नहीं है तो पावर को आप क्या करोगे ऊपर शिफ्ट करोगे तो डिनोमिनेटर पे था न्यूमिनेटर पे लेके जाओगे तो प्लेस चेंज करेगा तो पावर क्या हो जाएगी साइन चेंज करेगी। तो पॉजिटिव पावर थी, पावर कैसी हो जाएगी नेगेटिव, आंसर क्या हो जाएगा ten to the power minus five. तो आंसर क्या है option number three, ten to the power minus five. Next question है क्वेश्चन नंबर एटी टू, वैल्यू पूछी है, ये भी अपने एक्सपोनेंट एंड पावर से रिलेटेड क्वेश्चन है। Minus two to the power minus two to the power minus five है, मल्टीप्लाई में है minus two to the power six. अब बेस सेम है तो minus two to the power, base same है तो पावर्स क्या हो जाती हैं एड हो जाएंगी, तो minus five plus six it is equals to minus two to the power six minus five करोगे क्या हो जाएगा one, minus two to the power one करोगे क्या आएगा माइनस टू, तो आंसर चेक कर लो minus two, option number two. Next question है एटी थ्री, ये भी अपने पावर एंड एक्सपोनेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है। Minus Minus two to the power m plus one multiply में है minus two to the power four is equals to minus two to the power six. अब बेस सेम है ना, तो minus two to the power क्या हो जाएगी, पावर ऐड कर दोगे तो m प्लस वन और plus four equals to minus two to the power six. Equal में है तो देखो बेस सेम है तो इनकी जो पावर्स भी होंगी वो कैसी होंगी, सेम होंगी। तो m plus one plus four equals to six, m plus five equals to six, तो m की वैल्यू क्या हो जाएगी, six minus five, it is equals to one. यह हो जाएगी आपके पास में वन की वैल्यू, m की वैल्यू वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 84। अब इसकी वैल्यू पूछिए कि ये किसके इक्वल है, तो 2.1 multiply 10 to the power minus six है, तो 2.1 डिवाइड बाई पावर नीचे आ जाएगी तो पावर हो जाएगी positive 10 to the power six. ये पावर को, ये पॉइंट को आप हटाओगे तो एक 10 नीचे आ जाएगा, तो total 10 to the power कितनी हो जाती है, ये हो गया 21 upon ten to the power seven. तो 21 में 7 प्लेस छोड़ के आपको क्या लगाना है पॉइंट, तो 1 2 3 4 5 6 7 and then point and then 0। ये हो गया इसका आंसर। तो चेक कर लो, point five time zero and twenty one, option number first आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है द कॉमन फैक्टर ऑफ, सामान्य गुणनखंड बताना है, बताना है इन तीनों नंबर का। तो देखो टेन ए बी और टेन ए बी को आप क्या कह दोगे, ten A B is equals to ten multiply A multiply B. इसी तरीके से है ten A B equals to ten multiply A B और ट्वेंटी थर्टी बी सी, इसको आप कह दोगे टेन मल्टीप्लाई बाई थ्री कह सकते हैं, बी मल्टीप्लाई सी हो गया। लास्ट नंबर आपके पास में फिफ्टी सी ए, इसको आप क्या कह दोगे ten multiply by five multiply C multiply A. तो आप देखो कॉमन जो एक फैक्टर जा रहा है वो कौन है, टेन है, बाकी इनके अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा टेन, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका करेक्ट आंसर होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86, द फैक्टराइजेशन. इसका करना है फैक्टराइजेशन, गुणनखंड करना है। तो गुणनखंड के लिए देखो सिंपल सा है, four y square minus twelve y plus nine. तो पहले और दूसरे नंबर को चेक कर लेना है कि परफेक्ट स्क्वायर है क्या, बिल्कुल है। फोर वाई को आप कह सकते हो टू वाई होल स्क्वायर और नाइन को आप कह सकते हो थ्री होल स्क्वायर। बीच वाली मिडल टर्म देखो नेगेटिव है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनाने के लिए यहाँ पर अपने को चाहिए टू ए बी। अब ए की जगह आपके पास में क्या है, टू वाई है, तो टू वाई मल्टीप्लाई बी कौन हो गया थ्री, इन तीनों का मल्टीप्लीकेशन देखो ट्वेल्व वाई होता है, टू टू जा फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये क्या हो गया A minus B to the power whole power two, तो टू वाई माइनस थ्री, तो two y minus three to the power two, option number आपका दो सही होगा। फिर नेक्स्ट है वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, तो देखो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ये दिया हुआ है 0.645 मल्टीप्लाई, तो इसको आप कह सकते हो 0.645 का होल स्क्वायर प्लस 2 मल्टीप्लाई में आपको दे दिया 0.645 मल्टीप्लाई 0.355 और प्लस 0.355 0.355, तो इसको क्या कहते हो कि 0.355 का होल स्क्वायर। तो देखो क्या बन रहा है, A square plus two A B plus B square, it is equals to A plus B का होल स्क्वायर, तो 0.645 प्लस 0.355 होल स्क्वायर है। पहले आप ब्रैकेट के अंदर वैल्यू है उनको ऐड कर लो, तो ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा 1.000, तो इसको आप 1 ही कह सकते हो। और इसका क्या करना है स्क्वायर, और 1 का स्क्वायर क्या होता है 1, ऑप्शन नंबर एक आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 90 स्क्वायर is equals to, अब 90 स्क्वायर पूछा है, जो अभी फॉर्मूला अपन यूज कर रहे थे वही फॉर्मूला है, तो 99 को आप क्या कह सकते हो, 99 स्क्वायर is equals to, इसको आप कह दोगे 90 प्लस 9 का होल स्क्वायर। अब होल स्क्वायर में आप इसको ब्रेक करोगे तो फर्स्ट टर्म हो जाएगी, फर्स्ट टर्म का square plus two multiply first term multiply second term और प्लस सेकेंड टर्म का होल स्क्वायर। अब ये मैच कर लो कौन से में है, 90 स्क्वायर 290 मल्टीप्लाई 9 प्लस 9 स्क्वायर, तो ऑप्शन नंबर 1 आपका करेक्ट है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है 89, द वैल्यू ऑफ, यहाँ पे दूसरी आइडेंटिटी आप यूज करोगे A square minus B square का। अब देखो आइडेंटिटी क्या होती है, A square minus B square equals to A plus B multiply A minus B, और यहाँ पर वैल्यू आपको दे दी 0.68 का होल स्क्वायर माइनस करना है 0.32 का होल स्क्वायर, ये हो गया ए और ये हो गया बी, ए प्लस बी, तो 0.68 प्लस 0.32 मल्टीप्लाई 0.68 माइनस 0.32, इन दोनों को ऐड करोगे ये हो जाएगा 1.00, क्या कह दोगे 1 मल्टीप्लाई में इसमें से माइनस करना है तो point eight minus two six, six minus three three, तो 0.36 को 1 से मल्टीप्लाई करोगे क्या आएगा 0.36, ऑप्शन नंबर 4 आपका सही होगा। ठीक, फिर नेक्स्ट है आपके पास 90, यहाँ पर भी फैक्टराइजेशन का काम है। अब देखो यहाँ पर वैल्यू दी हुई है कि if x square minus x minus forty two equals to x plus k multiply x plus six, तो k की वैल्यू आपको पूछी है। अब यहाँ पर देखो ये विदाउट फैक्टराइजेशन है, यहाँ पर इनके दो फैक्टर दिए हुए, तो इसका आपको क्या करना है, फैक्टराइजेशन। तो ये हो गया x square minus forty two को ब्रेक करना है, तो इसका फैक्टराइजेशन हो जाएगा माइनस में सेवन एक्स और प्लस में सिक्स एक्स, सिक्स में से सेवन जाएगा माइनस वन बचेगा, दोनों का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट प्लस माइनस फोर्टी टू का मल्टीप्लीकेशन होना चाहिए, तो सिक्स सेवन जा फोर्टी टू हो रहा है, माइनस में चाहिए। अब यहाँ पर दो दो का फैक्टर उठा लो, कॉमन लेंगे एक्स, यहाँ से क्या रह गया x minus seven remaining plus इन दोनों में से सिक्स कॉमन आएगा, क्या बच गया x minus seven, x minus seven दोनों में से कॉमन है और क्या बच गया एक्स प्लस सिक्स, और ये इक्वल दिया हुआ था किसके, x plus k multiply x plus six, x plus six से एक्स प्लस सिक्स कैंसिल हो गया, दोनों तरफ कॉमन दिया हुआ है, x minus seven x plus k के बराबर होगा, तो x minus seven equals to x plus k, x से एक्स कैंसिल हो जाएगा, के की वैल्यू कितनी रह गई माइनस सेवन, तो ऑप्शन नंबर इसका फोर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हेन व्हेन वी फैक्टराइज, जब भी हम किसी टर्म्स को फैक्टराइज करते हैं, एक्सप्रेशन को फैक्टराइज करते हैं, we write it as dash of factors, तो उनको कैसे लिखते हैं? अभी अभी अपन ने फैक्टर कराया तो फैक्टर आपस में कैसे आते हैं? मल्टीप्लीकेशन में। मल्टीप्लीकेशन को क्या कहते हैं अपन यहाँ पे? प्रोडक्ट। आंसर क्या हो जाएगा? गुणन। अब देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92, 92 देखो क्या कहता है, डिवाइड एज डायरेक्टेड, निर्देश अनुसार इसको क्या करना है, विभाजित करना है। यहाँ पर मिस्टेक ये है कि यहाँ पर होना चाहिए था सिक्स एक्स वाई, यहाँ पर सिक्स दिया हुआ है और यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स है, तो अपने को कंसिडर क्या करना है, twenty six x y misprint है तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स एक्स वाई और आगे यही हो गया एक्स प्लस फाइव और ये वाई माइनस फाइव, ठीक है, छोटी सी मिस्टेक है यहाँ पर। अब देखो इसको डिवाइड करना है तो डिवाइड किसको करना है, twenty six x y x plus five multiply में वाई माइनस फाइव, डिवाइड करना है इसको thirteen x y minus four. अब देखो वाई माइनस फोर पूरा फैक्टर y y minus four से वाई माइनस फोर, ये अपना फोर है।
y minus four, तो y minus four से y minus four चला गया, एक x से ये x चला गया, थर्टीन से ट्वेंटी सिक्स चला जाएगा टू टाइम, तो क्या बच गया, टू तो ये रह गया, ये बच गया y अपने पास, और दूसरा फैक्टर हो गया अपने पास में x plus five. तो आंसर अपने पास में क्या आया, two y x plus five, कौन सा हुआ, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है is a bar graph is a bar graph that shows data in intervals. तो इंटरवल्स में देखो कौन सा डेटा है, एक बार ग्राफ है जो अंतराल में आंकड़े दिखाता है। तो अंतराल में देखो बार ग्राफ नहीं दिखाता है, पाई चार्ट नहीं दिखाता है, लाइन ग्राफ भी नहीं दिखाता, तो आंसर क्या हो जाएगा, हिस्टोग्राफ। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ इसका हो गया हिस्टोग्राफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है graph that displays data that changes continuously over period of time. तो देखो पीरियड ऑफ टाइम पे जो चेंज होता है, एक ग्राफ जो आंकड़े को प्रदर्शित करता है समय के साथ लगातार बदलता रहता है, उसको हम क्या कहते हैं, लाइन ग्राफ, पंक्ति आरेख। देखो अभी हिस्टोग्राम अपन ने देखा था, तो हिस्टोग्राम कुछ इस तरीके से बनता है, देखा होगा आपने अपनी जो भी नोटबुक चलती है एनसीईआरटी बेस वहाँ पे। तो यहाँ पर ये इंटरवल्स की फॉर्म में होता है। यहाँ पर सपोज कि ये जीरो है, ये टेन है, ये ट्वेंटी है, तो टेन से ट्वेंटी के बीच में यहाँ पर जो भी वैल्यू है वो ली जाती है। ये हो गया ट्वेंटी से थर्टी, तो ट्वेंटी से थर्टी के बीच में। तो यहाँ पर आप जब भी इंटरवल्स की बात करेंगे तो हम किस में जाएंगे, हिस्टोग्राम में या हिस्टोग्राफ में। अब दूसरा यहाँ पर एक ग्राफ जो प्रदर्शित करता है जो समय के साथ लगातार बदलता रहता है। अब समय के साथ देखो, जब भी आप लाइन ग्राफ बनाओगे इस तरीके से, इधर मैंने ले दिया समय है और इधर मैंने कोई भी एक डेटा दे दिया, तो देखो जैसे जैसे समय बढ़ेगा इसके अकॉर्डिंग डेटा भी बढ़ता जा रहा है। सपोज ये टाइम और टेम्परेचर का डिफरेंस मान लेते हैं एक बार के लिए कि ये टाइम और टेम्परेचर का है, तो जैसे जैसे समय बढ़ रहा है टेम्परेचर बढ़ रहा है, ठीक है। फिर पर्टिकुलर टाइम पे टेम्परेचर घट जाएगा तो आप आगे की तरफ एक लाइन ग्राफ दूसरी आ जाएगी, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि अपने पास में किस तरीके के आंकड़े दिए गए हैं, किस तरीके के डेटा दिए गए हैं लाइन ग्राफ में। लेकिन जो ये बात कह रहा है कि आंकड़े समय के साथ में वहां पर बदलते रहेंगे, ठीक है, तो वो किस में होता है, सिर्फ और सिर्फ लाइन ग्राफ में होता है, ठीक है। फिर है next question, which point lies on y axis. Y axis पे कौन सा पॉइंट होता है कि वाई एक्सिस पे एक्स का जो कोऑर्डिनेट है वो जीरो होता है। तो देखो यहाँ पर एक्स की वैल्यू आपको दी गई है, यहाँ पर एक्स की वैल्यू है, यानी कि ये तो वाई एक्सिस पे नहीं हो सकता। यहाँ पर भी एक्स की वैल्यू दी है, ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पर एक्स की वैल्यू ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पर देखो एक्स जीरो है और वाई का पॉइंट दिया गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री।
फिर है the point four zero lies on which of the following, बिंदु चार जीरो निम्नलिखित में से किस पर स्थित है। चार जीरो है ना, तो ये हो गया x का और ये हो गया आपके पास में y का, एक भुज हो गया और एक कोटि हो गया। भुज आपके पास में जो y की वैल्यू है वो जीरो हो गई, ठीक है, और x की वैल्यू आपके पास में फोर है, x की वैल्यू दी है y जीरो है, तो वो किसके ऊपर होगा, x axis के ऊपर होगा, तो x axis का क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the point minus two minus two is near, near to x axis या near to y axis, near to origin या फिर इक्विडिस्टेंट फ्रॉम एक्स वाई। तो एक्स एक्स के निकट होगा, वाई एक्स के निकट होगा, मूल बिंदु के निकट होगा। अब देखो इसको जब आप इंडिकेट करोगे माइनस टू माइनस टू है तो यहाँ पर ले लिया एक्स की भी वैल्यू माइनस टू है, यहाँ पर कह दिया माइनस टू और वाई की भी वैल्यू कैसी है माइनस टू है, तो ये बिंदु आपके पास में यहाँ पर होगा। अब जब आप एक्स के लिए बात करोगे तो एक्स से भी और वाई से भी कितने कितने की डिस्टेंस की है, दो इकाई की इसकी क्या है दूरी है, ठीक है। मूल बिंदु के निकट भी ये नहीं हो सकता, जब मूल बिंदु से वैल्यू निकालोगे तो इनसे ज्यादा निकलेगी, ठीक है। यहाँ पर आप पाइथागोरस प्रॉपर्टी का यूज करोगे, दो इकाई ये हो गई, दो इकाई ये हो गई, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी रूट आठ, यानी कि दो रूट दो इसकी वैल्यू आएगी, तो इससे तो ज्यादा ही यही आ गई, तो मूल बिंदु के निकट तो नहीं हो सकता। अब देखो लास्ट ऑप्शन कहता है कि एक्स एक्स और वाई एक्स से समदूरस्थ है, तो देखो एक्स एक्स से भी ये दो इकाई की दूरी है और वाई एक्स से भी इसकी दो इकाई की दूरी है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका equidistant from x axis and y axis. फिर है 98, 98 देखो क्वेश्चन कहता था number is divisible by, number आपको दे दिया two one four six five eight seven. Divisibility rule इसके लिए आपको आना चाहिए। पहले आप चेक करोगे सेवन से, तो देखो थ्री का तो क्या होता है कि सम ऑफ डिजिट्स, डिजिट्स को आप ऐड कर दो तो two plus one plus four plus six plus five plus eight plus seven add कर दो, कितना हो जाएगा three seven thirteen eighteen twenty six और ट्वेंटी सिक्स और थर्टी टू थर्टी थ्री, तो थर्टी थ्री है, थ्री से डिविजिबल होता है, बिल्कुल होता है, ठीक है। और ये हो गया। अब आप सेवन से चेक करोगे तो सेवन से चेक करने का देखो रूल क्या होता है, two four two one four six five eight seven है। यूनिट डिजिट का क्या कर दो, डबल कर दो, कितना हो गया फोर्टीन। बाकियों में से क्या कर दो, माइनस कर दो, तो माइनस करोगे फोर्टीन को देखो कितना आएगा two one four six four four. अभी भी नहीं कर सकते तो क्या करेंगे, वापस यूनिट डिजिट का डबल कर दो, फोर टू सा कितना हो गया एट, तो इसको तो यहाँ से हटा दो और बाकी में से क्या कर दो, माइनस कर दो, वापस इसको और सिंप्लीफाई कर लो तो सिक्स का डबल हो जाता है ट्वेल्व, तो टू वन फोर फाइव, इसका डबल बाकी में से माइनस करोगे तो ट्वेल्व को माइनस कर दो, आगे और बढ़ जाओ, थ्री का डबल कर दो नाइन, तो टू हंड्रेड थर्टीन में से माइनस कर दो, टू वन फोर आ गया, सॉरी सॉरी ये जीरो और ये वन जीरो फोर, ये आ गया टू वन थ्री में से आपको नाइन को माइनस करना है तो थर्टीन, ये हो गया जीरो, ये हो गया टू जीरो फोर, और टू जीरो फोर में भी आप वापस इसका डबल कर लो, फोर का डबल क्या हो जाएगा एट, और ट्वेंटी में से एट को माइनस करोगे कितना आएगा ट्वेल्व। अब इसके लिए अपन सीधा सीधा चेक कर सकते हैं, सेवन की टेबल में ट्वेल्व नहीं आता इसलिए सेवन से भी ये डिविजिबल नहीं होगा। फिर इलेवन के लिए चेक करना है तो इलेवन के लिए अल्टरनेट डिजिट्स को ऐड करोगे तो टू, टू के साथ फोर, फाइव और सेवन को ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा टू और फोर सिक्स, सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन और सेवन एटीन। बाकी के जो डिजिट्स हैं उनको ऐड कर दो, वन और सिक्स सेवन, सेवन और एट फिफ्टीन, तो एटीन में से फिफ्टीन गया कितना बचेगा आपके पास में थ्री और थ्री। इलेवन के लिए जो रिमाइंडर है वो या तो जीरो आना चाहिए था या फिर इलेवन का मल्टीपल आना चाहिए था, वैसा कुछ ही नहीं है तो अपने पास में ले देके क्या बचा थ्री बचा, तो थ्री से ये डिविजिबल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, the general form of ABC. General form पूछा है यानी कि एक्सपेंडेड फॉर्म आपको बतानी है कि एबीसी अगर आपके पास में एक नंबर है तो इसके एक्सपेंडेड फॉर्म क्या होगी। ये देखो ये वंस पे है यानी कि इकाई पे है, ये टेंस पे दहाई का अंक है, और ये हंड्रेड पे है यानी कि सौवें पद के ऊपर है, सैकड़ा हंड्रेड्स पे, तो ये हंड्रेड्स पे है तो ये हो गया हंड्रेड ए प्लस ये टेंस पे हो गया तो टेन बी और प्लस वन सी। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका फर्स्ट करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखो लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, और ये कहता है कि when a number is always divisible by nine ninety, कोई संख्या हमेशा नब्बे से कब विभाज्य होती है, यानी कि एक संख्या कोई भी संख्या होगी हमें नहीं मालूम कि वो संख्या कौन है, लेकिन वो किससे डिविजिबल है। ये कहता है कि नब्बे से वो विभाज्य है, तो 90 से विभाज्य है यदि और यदि, यदि यह 2 और 45 दोनों से विभाज्य होगी तो 2 और 45 से विभाज्य होगी। तो यहाँ पर ये जितने भी नंबर हैं वो आपका 90 का क्या होना चाहिए, एक फैक्टर होना चाहिए। तो देखो 90 के लिए जब आप फैक्टर बनाओगे तो 2 मल्टीप्लाई 45, ठीक है जी, दोनों का मल्टीप्लीकेशन क्या होता है, 90 होता है, तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। और साथ ही साथ ये कैसे होने चाहिए, ये दोनों फैक्टर को प्राइम आपका होना चाहिए, यानी कि सह अभाज्य संख्याएं होनी चाहिए, ठीक है। अभी हो गया, यदि यह 5 और 18 दोनों से विभाज्य नहीं है तो नहीं है तो ये तो काम ही खत्म हो गया कि 5 और 18, 18 को 5 से मल्टीप्लाई करोगे 90 आएगा, तो वो तो होता तो 90 से भी डिविजिबल हो जाता, लेकिन इसने कह दिया कि नहीं है तो ये तो अपन ले ही नहीं सकते। फिर 9 और 10 दोनों से विभाज्य नहीं है, 9 और 10 इसके फैक्टर है, 9 और 10 को मल्टीप्लाई करोगे कितना आएगा, 90 आएगा, तो इससे हो सकता था, लेकिन इसने मना कर दिया कि विभाज्य नहीं है, तो ये भी कंडीशन अपन नहीं ले सकते। अगर नहीं नहीं होता तो अपना आंसर ये भी सही हो जाता। यदि यह 3 और 20 से विभाज्य है, 3 और 20 का जो मल्टीप्लाई है वो कितना होता है, 60 होता है, 90 तो हुआ ही नहीं, तो ये ऑप्शन तो वैसे ही चला गया। तो अपने पास में क्या बच गया, यदि यह 2 और 45 दोनों से विभाज्य है। तो ये अपना वीडियो सॉल्यूशन था आपकी जो DTSE हुई। Thank you, have a good day, bye bye.